हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और बात करेंगे इस वीडियो के अंदर ट्वेंटी फोर्थ मार्च की ग्रे मार्केट के ऊपर, यानी बात करेंगे इस वीडियो के अंदर आज की ग्रे मार्केट काफ़ी सारे आईपीओस को लेकर एक और नया मेन IPO AVALON TECHNOLOGIES के बारे में चर्चा होना शुरू हो गई है, बात करेंगे इसके बारे में। उदय शिव कुमार इंफ्रा कल बंद हुआ था, लेकिन ग्रे मार्केट में जो <laughs> उतार चढ़ाव आपको देखने को मिल रहा है, लेकिन आज की ग्रे मार्केट तो कुछ करेगी, इसका मतलब चढ़ाव ही चढ़ाव है, उतार नहीं दिख रहा है। Maiden Forgings से एक एसएमई इशू है, आज क्वालिटी फॉइल्स की देखिए लिस्टिंग हुई है दमदार साठ परसेंट के आसपास। तो डेफिनेटली मार्केट्स के अंदर ये दिख रहा है कि जो अभी आईपीओज है, भले वो मेन लाइन हो भले वो एसएमईज हो, पैसा बन रहा है अगर अच्छा कोई कंपनी है तो। तो बात करेंगे इस वीडियो के अंदर पूरा, आप ज़रूर आप जुड़े रहिएगा। फर्स्ट टाइम अगर अपने फ्रेंड्स चैनल को विजिट किया है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब आप कर लीजिएगा। तो सबसे पहले तो देखिए बात AVALON TECHNOLOGIES के ऊपर ही करते हैं। AVALON TECHNOLOGIES दोस्तों एक नया मेन एंड इशू जो है वो माना जा रहा है कि आने वाला है, और डेट्स भी अगर मैं आपको बताऊं सोर्सेज की तरफ से खबरें तो यही है कि करीबन इकतीस मार्च से यह इशू जो है वो ओपन हो सकता है। कई जगह पे आ रहा है कि करीबन साढ़े आठ सौ करोड़ का इशू होगा, कई जगह पे आ रहा है कि ये मोर देन वन थाउजेंड करोड़ का इशू होगा। बट जो इंपॉर्टेंट बात है कि जो सबसे बड़ा पोर्शन है वो दोस्तों इसमें ओ एफ एस का रहने वाला है, यानी ऑफर फॉर सेल का। फ्रेश इशू भी रहेगा लेकिन ज़्यादा पोर्शन जो है वो ओ एफ एस का है। इकतीस मार्च से माना ये जा रहा है कि ओपन हो सकता है। अगर कंपनी के बारे में बात करें तो डेफिनेटली सबसे इंपॉर्टेंट तो यही था कि सेबी को, सेबी ने इनको भी एनओडी दी थी, उदय शिव कुमार और शिवा कुमार एंड इसको भी, दोनों को एक साथ एनओडी मिली थी। तो अब दोस्तों एवलॉन भी आ सकता है, इसमें कोई डाउट नहीं है, और मोस्ट लाइकली मान के चलिए इकतीस मार्च से ही ओपन होने वाला है। अब AVALON TECHNOLOGIES करता क्या है दोस्तों, ये कंपनी जो है वो फुली इंटीग्रेटेड ईएमएस है, यानी इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज की कंपनी है जो एंड टू एंड कैपेबिलिटीज़ का काम करती है। ज़्यादा बात हम कंपनी के बारे में जब सारी डिटेल्स निकल के आएगी तब ज़रूर करेंगे, पर जैसे मैंने कहा देखिए यहाँ पर भी वन जीरो टू फाइव करोड़ का इशू बताया जा रहा है, कई जगह पे आठ सौ पच्चीस करोड़ आठ सौ पचास करोड़ के आसपास का इशू बताया जा रहा है। तो अभी उस पर हम डेफिनेटली वेट कर सकते हैं, बट हाँ अगर ये है तो इसमें से चार सौ करोड़ का ये फ्रेश इशू और ओ एफ एस छः सौ पच्चीस करोड़ का। अगर कंपनी के फाइनेंशियल्स के ऊपर बात करते हैं तो कंपनी के जो फाइनेंशियल्स हैं वो कह सकते हैं कि तब भी ठीक है, बुरे नहीं नज़र आते हैं, बहुत ग्रोथ भी नहीं है, बट ये नहीं कि बहुत डिक्लाइन भी नज़र आता है। कंपनी ने दोस्तों करीबन छः सौ तिरपन करोड़ का रेवेन्यू पोस्ट किया था इकतीस मार्च दो हज़ार बीस में, बारह करोड़ का उसमें मुनाफा था। अगले साल कंपनी का जो रेवेन्यू है वो तो बहुत नहीं बढ़ा, सिक्स नाइन्टी फाइव करोड़ पे पहुंचा, लेकिन मुनाफा तेईस करोड़ पे पहुंच गया। अगले साल कंपनी अगले साल कंपनी ने आठ सौ इक्यावन करोड़ का रेवेन्यू पोस्ट किया और मुनाफा जो है वो कंपनी का अड़सठ करोड़ पहुंच गया। अब यहाँ पर कह सकते हैं कि अगर आप फाइनेंशियल्स को फर्स्ट विजन में देखेंगे तो डेफिनेटली काफ़ी अच्छे दिखता है, because company ने अपनी बोरोइंग्स को भी at a certain point manage करके रख रखा है, कम नहीं हो रही है, लेकिन अगर आप देखेंगे तो बढ़ भी कुछ खास नहीं रही है। दो सौ अड़तालीस करोड़ है कंपनी की बोरोइंग, उसके बाद टू नाइन्टी फाइव करोड़ की हुई, अब टू नाइन्टी फोर करोड़ की हो गई। तो इसका मतलब क्या है कि कंपनी जो है वो डेफिनेटली मैनेज करके चल रही है अपनी बोरोइंग्स को, मुनाफा जो है वो कंपनी का इंक्रीज हो रहा है और काफ़ी बढ़िया कर रही है। बट जैसा मैंने कहा कि ज़्यादा डिटेल्स, जब ज़्यादा डिटेल्स निकल के आएगी तब बात करेंगे, बट मोस्ट लाइकली मान के चलिए AVALON TECHNOLOGIES जो हो सकता है वो अगला आपको मेन लाइन इशू नज़र आ सकता है, मेन बोर्ड इशू निकल, निकल के आ सकता है, राइट। आगे बात करें Maiden Forgings के ऊपर, तो Maiden Forgings IPO SME issue है, आज इसका सेकंड डे है, ये बात ध्यान रखिएगा। वो इसका आखिरी दिन होगा ऑन द ट्वेंटी सेवन, पच्चीस छब्बीस को, तो सैटरडे संडे तो मार्केट बंद है, तो इसमें भी आप नहीं लगा सकते हैं। सिक्सटी थ्री रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है, टू थाउजेंड शेयर्स आपको मिलेंगे एक लॉट के अंदर, twenty three point eight four crore shares आपको मिलेंगे, sorry twenty three point eight four crore का पूरा का पूरा इशू है और ये पूरा का पूरा फ्रेश इशू है। अगर सब्सक्रिप्शन के ऊपर बात करें तो सब्सक्रिप्शन तो मतलब, अ, काफ़ी लो है, इसमें कोई डाउट नहीं है। Q I B point four eight, H N I point four five, retail point three zero, कुल मिलाकर issue point three six. First day subscribe हुआ था point two three, second day लग रहा है कि, अ, आज भी आधा भी सब्सक्राइब हो जाए तो बहुत बड़ी बात है। तो डेफिनेटली इंटरेस्ट नहीं है, ग्रे मार्केट नहीं है, इंटरेस्ट नहीं है, ये बात समझ लीजिए। जहाँ पे देखिए प्रीमियम नहीं मिलता वहाँ पे डेफिनेटली लोग लगाना चाहते नहीं है और वो अपने आप में सही भी है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो डेफिनेटली लग रहा है कि Maiden Forgings तो ज़्यादा कुछ खास कर नहीं पाएगा, देखते हैं आखिरी दिन कितना पैसा निकल के आता है, बट मोस्ट लाइकली, अ, ये इशू जो है वो आप मान के चलिए not going to be a very big hit. Big hit क्या हिट भी नहीं होने वाला, ये भी नजर आता है। अब बात करते हैं दोस्तों ग्रे मार्केट के ऊपर। तो अब बात करें दोस्तों यहाँ पर ऐसे, आ, सारे ग्रे मार्केट के ऊपर, तो M O S utility no grey market, अभी तक कोई ग्रे मार्केट चालू नहीं हुई है। अभी तो इसकी प्राइस बैंड भी निकल के नहीं आया, डेट्स तो निकल के आ गई कि थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च से ये इशू ओपन होने वाला है। इन्फीनियम फार्मा कैम ये भी इकतीस मार्च से ओपन होगा, वन थर्टी फाइव रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है, but no grey market. S Sotac pharmaceuticals, अब नाम तो यही है, आ, तो एक सौ ग्यारह रुपये की दोस्तों इसकी, आ, प्राइस बैंड है, बट नो ग्रे मार्केट, ये भी ओपन होने वाला है from twenty ninth of March. अगला इशू आता है दोस्तों Maiden Forgings. देखिए इशू ओपन है उसके बावजूद भी कोई ग्रे मार्केट नहीं है, इसका मतलब यही है कि लोगों का कोई खास इंटरेस्ट नज़र नहीं आ रहा है और डेफिनेटली कोई प्रीमियम भी देने को तैयार नहीं है, इसीलिए यहाँ पर सेकेंड डे होने के बावजूद भी there is no grey market at all. तो डेफिनेटली यहाँ पर कुछ ज़्यादा खास नज़र नहीं आ रहा है। अभी अगर आप देखेंगे तो ये इशू का आज सेकंड डे है, ये बंद हो जाएगा ऑन ट्वेंटी सेवन्थ। अब बात करते हैं यहाँ पर UDAY ShivaKumar INFRA IPO के बारे में। तो देखिए उदय शिवा कुमार इंफ्रा की grey market at all time high, जी हाँ इक्यावन percent, fifty one point four three percent दोस्तों ग्रे मार्केट पहुंच गई है। एंड डेफिनेटली आज जिन लोगों ने नहीं लगाया होगा वो लोग सोच रहे होंगे कि क्यों नहीं लगाया, because fifty one point four three percent की ग्रे मार्केट होना वो अपने आप में दोस्तों एक बहुत ही बड़ी बात है। ऐसा नहीं है कि मार्केट्स के अंदर आप क्या कोई बहुत बड़ा मूव देख रहे हैं, आज भी बाजार तो नीचे आ रहा है, बट उसके बावजूद भी देखिए मार्केट जो है वो इसको प्रीमियम देने को तैयार है। उसके पीछे का जैसे मैंने आपको बताया कारण भी यही है कि देखिए कल सब्सक्रिप्शन काफ़ी बढ़िया निकल के आया, अगर इतना हेल्दी सब्सक्रिप्शन निकल के आएगा तो एक कारण वो भी होता है कि डेफिनेटली मार्केट उसको प्रीमियम देने को तैयार हो जाएगा। दूसरी बात यही है कि एक बहुत छोटा इशू है हाल फिलहाल के अंदर, अगर आप इसको देखा जाए तो ये एक ऐसे में इशू होना चाहिए था, मेन लाइन में ज़रूर लाया गया, बट इंपॉर्टेंट क्या है कि लोगों ने अपना इंटरेस्ट दिखाया और इसीलिए यहाँ पर ग्रे मार्केट इतना प्रीमियम देने को तैयार हो चुकी है fifty one point four three percent. तो it's an absolute हम कह सकते हैं कि बढ़िया है एंड डेफिनेटली यहाँ से अगर और ऊपर जाती है तो वो बहुत चौंकने वाली बात नहीं होगी। अगेन इसके अंदर भी अलॉटमेंट बहुत आसान नहीं होने वाला है, बट ये है कि बहुत मुश्किल भी नहीं है। सच तो ये भी है कि अगर दस में से अगर आपने आपके फैमिली मेम्बर्स अगर फोर्टीन टाइम ज़रूर सब्सक्राइब हुआ है, बट जैसे मैंने आपको कल भी बताया था कि मल्टीपल लॉट्स होते हैं, तो अगर आप बारह भी लेके चलेंगे और अगर अपने अपने फैमिली से अगर आपके चार मेम्बर्स भी हैं तो डेफिनेटली पॉसिबिलिटी तो इंक्रीज़ हो ही जाती है ना, तो ये बात इंपॉर्टेंट है। आगे बात करते हैं यहाँ पर देव लेपटेक के बारे में, तो बारह रुपये ग्रे मार्केट है। इसकी दोस्तों लिस्टिंग ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मार्च को है। कमांड पॉलीमर्स कोई दिक्कत यहाँ पर कुछ खास नज़र नहीं आ रहा है, चार रुपये डिस्काउंट में है। निर्मन एग्री माइनस दो रुपये। ब्राइट आउटडोर मीडिया आज लिस्ट हुआ, इंटरेस्टिंगली अच्छी लिस्टिंग हो गई, वन फोर्टी सिक्स का वन फिफ्टी पे लिस्ट हो गया। ग्रे मार्केट डेफिनेटली देखिए यहाँ पर नेगेटिव में था, लेकिन सब्जेक्ट टू रेट्स दे रहा था प्रीमियम, तो उसके कारण मुझे लगता है कि पैसा बन गया यहाँ पे। जब वैसे ही देखिए यहाँ पे आज क्वालिटी फॉइल्स की लिस्टिंग 97 पे दिखा रहा था कि होनी चाहिए, 100 पे हो गई, तो अपने आप में यहाँ पर भी लोगों ने पैसा अच्छा कमा लिया। यही अगर मैं बात करता हूँ बाकी सब I P Os के बारे में तो अच्छी लिस्टिंग हो रही है, तो डेफिनेटली मार्केट में मूड माहौल अच्छा है। ये एक बहुत ही बढ़िया संकेत है कि मार्केट्स में अब प्रीमियम मिल रहा है, आ, अच्छा I P Os को प्रीमियम मिल रहा है और यही दोस्तों होना भी चाहिए। लगता है कि देखिए अगर उदय शिवा कुमार अच्छा कर जाता है तो मेन I P Os के अंदर भी जो सूखा था वो डेफिनेटली नहीं रहेगा और काफ़ी I P Os आपको अप्रैल के मंथ में आना चालू हो जाएंगे, बहुत पॉसिबिलिटी है। तो या we have to wait, but यहाँ पर बढ़िया हो सकता है। इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends for watching this video.